सीमा सुरक्षा बल मेरू द्वारा प्रखन में निशूलक स्वास्त जांच शीवीर का आयूजन किया गया। अपने स्वास्त की जांच करवाई। शीवीर के दौरान कुल 1820 वैक्तियों की जांच हुई एवं निशूलक दवाई वित्रित की गई। महालीरिक शक्त ने कहा कि प्रतेक वर्ष सीमा सुरक्षा बल सदर अस्पताल के सहयोग से जरूरी गाउं को चीनित करने के उपरान स्वास्त जांच शीवीर का आयूजन करता है। ख़बर 365 न्यूज के लिए दारू परखंट से सुमन सीना की रिपोर्ट। ख़ब भी लगाई है। किसी का बलड टेस्ट होना है, किसी का यूरिन टेस्ट होना है या अन्य तरह के चेक चेक अपस है। जिदि हमें मिलता है कोई पेशेंट ज्यादा किसी को परिशानी है तो हजारी बाग भी हां से दूर नहीं है। आज नहीं तो कल उसको हजारी बाग लगा के चेक कर लेंगे। हमारे दो चीजा में हमारा अब्जेक्टिव है। एक तो पेशेंट्स की क्या प्रॉब्लम्स है। अभी हमारी वाइफ हैं जो कि बाबा अद्यक्षा है हैं की। दिल्ली में है, बील कपूर हॉस्पिटल में काम करती है। उनका इसमें काफी योगदान रहा है। उससे फिर हमने जो इनकी पेशेंट्स की प्रॉब्लम्स हैं वो आइडेंटिफाई भी जो की हैं। उसके इसाब से इनको दबाईयां का वितरण हो जाएगा। जितनी भी हमारे पास अवेलेबल हैं। जो नहीं है वो हम प्रस्क्रिप्शन लिख देंगे। तो कई पेशेंट्स खरीद भी सकते हों। कोई ज्यादा गरीब होगा तो उसके लिए बाद में हम परेंच कर देंगे। इसमें सीरीज ऑफ वेलफेर एक्टिविटीज हम लोग करते रहते हैं। इसमें जो लास्ट प्रेस कॉन्फरेंस हुई थी आपके साथ जन्वरी में मेरी तो उसमें भी आपकी तरफ से मीडिया की तरफ से भी पॉइंट आया था कि आप एक मैडिकल कैम्प लगाई है। व कोई कैम्प अंत नहीं है एक इस साल का एक बिगनिंग है और जहां-जहां जरूवत होगी हम फिर महाँ पर कैम्प लगाएंगी और बीएस अपका पब्लिक के साथ हमेशा जोड़ा आप रहा है चाहें बॉर्डर हो मेरू कैम्प तो देखे बहुत पुराना है यहां समय पर बहुत सारी वेलफेर एक्टिविटीज भी करते हैं वी दो दिन पहले हमने प्याव का भी किया था और आगे भी बहुत सारी चीजह हम करते रहेंगे यह हम अपना दूटी समझते हैं अभी इसमें जो आसपास के गाउं वह आ जाएंगे जो दूसरा कैम्प लगाए हम फिर इडेंटिफाई करेंगे कि सेरी में ज्यादा गरीब है कि सेरी में ज्यादा सीरियस प्राउबलम्स है इस वुट बी ड़न बेज़ डॉन सटेन इंपूट्स यह कुई ऐसे ही नहीं करेंगे हम मतलब यह सब सोस समझ के जहां ज्यादा परिशानी है जहां यह लोग नहीं जा पा रहे हैं सिविल हॉस्पिटल में जहां बुरी ज्यादा जनता है हम उनीर गावंस को टार्गेट करेंगे ताकि उसका फाइदा हो मतलब लोग को जो वर्गा छूट रहा है उसको कुछ फाइदा होना चाहिए